नमस्कार दोस्तों, इनकी आयु 47 एज है और इस हाथ में एक फिश साइन भी है। ये देखिए, काफ़ी बड़ी फिश साइन है ये ऐसे। जब इतनी बड़ी फिश साइन हो तो व्यक्ति काफ़ी समृद्धि पाता है अपने जीवन में। और ये व्यवसाय से बिल्डर है और बड़ा कामकाज है इनका, और ये साइन इनको काफ़ी बेनिफिट देगी, काफ़ी उच्च स्तर पर पहुंचाएगी। और इनके द्वारा जानकारी मिली है कि ये साइन बाद में डेवलप हुई है। ये पाम आया है, इनका सवाल है 45 से 47 के बीच में इनको मज़ा नहीं आ रही है बिजनेस में, चाहिए वैसा ग्रोथ नहीं है, 20 करोड़ का लोन है, वो कब क्लियर होगा? तो जैसे ही मुझे ये साइन दिखी, मैंने इंक लगाकर इनसे रिक्वेस्ट की और इन्होंने भेजी भी और क्लियरिफाई हो गया कि ये साइन है। तो ये जो लोन है ये कोई मायने ही नहीं रखती इस जैसी साइन में 20 करोड़ रुपया। मैंने यहाँ तक इनसे बात की कि ऐसे तकलीफ के समय में भी आपने एसेट बनाए होंगे, तो इनका जवाब था यस। ये साइन में ही ये ताकत है। जैसे मूलधन कमा के देता है ब्याज चौबीसों घंटा, वैसे ये साइन भी चौबीसों घंटा व्यक्ति को कमा के देती है, चौबीसों घंटा। हाँ, वर्तमान समय में एक राहु रेखा ने काटा है, उसके कारण ये तकलीफ उठा रहे। बाकी 20 करोड़ लोन नेचुरल है। भारतीय अर्थव्यवस्था में जो टैक्सेशन सिस्टम है उसमें इस तरह की सिस्टमें चलती है कि ये कितने भी बड़े बन जाए, बड़े से बड़े उद्योगपतियों को भी लोन लेनी पड़ती है और इनके पास अच्छे खासे एसेट है। मैं ये यहाँ पर क्लियर ही नहीं, अमाउंट क्लियर नहीं कर रहा हूँ, पर अच्छे खासे एसेट है, यानी कोई ऐसा नहीं है कि 20 करोड़ लोन है तो ये प्रॉब्लम में है, एसेट इनके पास भरपूर है। तो ये साइन इनको ट्रिमेंडस ग्रोथ देगी, ट्रिमेंडस ग्रोथ। इनका कहना है धर्म में इनके पैसे अच्छे खासे लगेंगे क्या? मैं कहूँगा यस, आप धार्मिक चीज़ों में खर्च करोगे और अच्छा खासा पैसा खर्च करोगे। मंदिर का निर्माण, इस तरह की साइन वाला व्यक्ति इतना अमीर होता है कि चाहे वो धार्मिक कार्य, अगर वो धार्मिक है तो जितना चाहे उतना पैसा खर्च कर सकता है, क्योंकि ये ट्रिमेंडस ग्रोथ देगी आपको, ट्रिमेंडस। क्योंकि यहाँ पर अमाउंट बोलने पर वाद विवाद होता है, इसके लिए मैं अमाउंट डिस्कस नहीं करता, पर ये साइन भरपूर पैसा देती है। हाँ, किसी ने आपको टाटा बिरला की तरह कहा है, टाटा बिरला की तरह आपका हाथ नहीं है, उस लेवल का हाथ नहीं है, पर अच्छा खासा ग्रोथ करोगे, आप अपने शहर के टाटा बिरला जरूर बनोगे ये साइन के कारण।
अब इनके दूसरे फोटोग्राफ पे चलते हैं। ये इनका मेन फोटोग्राफ, तीन फोटोग्राफ्सों के द्वारा ये पाम का एनालिसिस करेंगे। यहाँ पर देखें तो ये पाम यहाँ पर चौड़ाई ज़्यादा है, यहाँ पर कम है। तो जनरली देखा जाता है या तो व्यक्ति जॉब करता है, अब फिश साइन वाला जॉब तो कर नहीं सकता क्योंकि बहुत ह्यूज लेवल की इनकम होती है व्यक्ति के जीवन में, या पार्टनरशिप ज़्यादा करता है, पार्टनरशिप में बिजनेस करता है, ऐसा भी देखा जाता है। यहाँ पर एक अच्छी सी लाइन बनी हुई है, तो ऐसे लोग काफ़ी समझदार होते हैं और जीवन के जो निर्णय आते हैं, अपॉर्चुनिटी आती है, उसको बहुत अच्छी तरह से ग्रैब कर पाते हैं। इनका एक सवाल है, फॉरेन का बिजनेस कब चालू होगा, वो भी मैं उसका भी जवाब दूंगा जब शनि पर्वत सेकंड जो फोटोग्राफ्स है फेट लाइन वाला, उसका जब यूज़ करूंगा तब उसका मैं जवाब दूंगा आपका कब वो स्टार्ट होगा। और यहाँ पर स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है, जब ये स्पेस आपको पामिस्ट्री न भी आती और यहाँ पर आपको स्पेस ज़्यादा दिखे तो आंख मूंद के कह दीजिए व्यक्ति अमीर बनेगा ही। अब बाकी के साइन कैसे, उसके ऊपर वो कितना अमीर बनेगा वो उस पर निर्भर करता है। और बहुत बार बड़े-बड़े लोगों के हाथों में मैंने ये भी देखा है, उनके हाथों में अगर दम नहीं भी रहा तो परिवार के किसी व्यक्ति के हाथ में अगर पॉजिटिव साइन रही तो भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा उन्नति करता है। पर ये तो खुद ही अच्छी साइन लेकर आए और अच्छी खासी बड़ी फिश साइन है, तो ट्रिमेंडस ग्रोथ इनके जीवन में होने वाला, वो समय भी मैं बताते जाऊंगा। और अभी भी ये ग्रोथ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत ज़्यादा उस तरह से पेन उठा रहे। और पाम कंप्लीट स्क्वेरिश है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। इनका अंगूठा भी काफ़ी स्ट्रांग है, फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है, तो कार्य के प्रति जिद्द होती है। और सेकंड फैलेंज भी काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ अपनी बात बता पाता है। उंगलियां काफ़ी छोटी है, तो व्यक्ति के हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और बहुत फास्ट निर्णय लेते हैं। और यहाँ पर देखें तो थोड़ी सी बैंड हो रही है उंगली, तो धार्मिक भावना अच्छी खासी रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति में हिम्मती स्वभाव ज़्यादा रहता है। और ये देखिए, ये उंगली अलग हटके चल रही है। जब ये हटके होती है तो ऐसे लोग जवानी के दिनों में तो बहुत आर्ग्यूमेंट करते हैं, हर सब्जेक्ट में इनका ओपिनियन अलग होता है, चाहे वो धर्म हो, चाहे वो राजनीति हो, चाहे सामाजिक व्यवस्था हो, हर जगह पर इनके निर्णय डिफरेंट होते हैं, इनकी सोच कंप्लीट अलग होती है। पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे ये लोग सीख जाते हैं, फिर उसी के साथ आर्ग्यूमेंट करते हैं जिससे मित्रता अच्छी हुई रहती है। पर शुरुआत के दिनों में हर व्यक्ति के साथ ये लोग आर्ग्यूमेंट करते हैं।
एक ही एक खासियत होती है और सब जगह दृष्टिकोण इनका अलग होता है। और ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुँच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और इनके थर्ड फैलेंज सपाट है, चपटे है, तो बिजनेस सेंस इसमें इनमें भरपूर रहता है। अब यहाँ पर देखें बुध पर्वत पर देखिए आप कितनी सारी लाइनें, जब इतनी सारी लाइनें हो तो व्यक्ति बिजनेस सेंस में पावरफुल होता है। और ये बुध पर्वत देखे तो यहाँ पर थोड़ा सा दबा हुआ है, तो कहीं ना कहीं मन की बातें करने में थोड़े से प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और यहाँ पर जब उभार होता है तो व्यक्ति को नाम के प्रति पैसे के से ज़्यादा नाम के प्रति इच्छा शक्ति ज़्यादा रहती है। और ये पार्ट दबा होता है तो व्यक्ति को कहीं परिवार के साथ बैठे या बिजनेस मीटिंग में बैठे, उठने के बाद पता चलता है मुझे ये बात बोलनी चाहिए थी, ये रह गई। और जब इतनी सारी लाइनें, खड़ी लाइनें हो तो व्यक्ति ऐसे भी अमीर बनता है जीवन में, बिजनेस सेंस भरपूर होता है उस व्यक्ति में, सुंदर होता है, वाणी उसकी उस उनकी बहुत अच्छी होती है और बेसिक विज्ञान का नॉलेज, टेक्नोलॉजी का नॉलेज भी होता है। अब इनके सूर्य पर्वत पर हमने फिश साइन देख ही ली है, बाकी स्क्वायर भी है तो फैला हुआ कामकाज भी रहेगा। और जो ये इंटरनेशनल लेवल की बात कर रहे हैं, यहाँ पर स्क्वायर भी बन रहे, तो इस तरह के स्क्वायर व्यक्ति को फैला हुआ कामकाज भी देते। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी हुई है, व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और ज़्यादातर सक्सेसफुल इंसान के हाथ में ये मैंने लाइन देखी है, यानी व्यक्ति अपने बुद्धि प्रतिभा से बेसिक ज्ञान के कारण अच्छा डेवलपमेंट अपने जीवन का करता है। और ये पार्ट इनका, और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पूछ पूछ कर काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी। यहाँ पर ये पार्ट उभार है तो थोड़ा सा सुबह उठने में तकलीफ होती है, पर उसके बाद दिन पूरा एक्टिव रहते होंगे क्योंकि उसके बाद फ्लैट है। और यहाँ पर देखें तो फेट लाइन पर मैं आऊँगा तब बताऊँगा, ये इस तरह से चल रही है और यहाँ पर लगभग गोपुच्छ जैसी आकृति भी बन रही है, वो जब क्लोजअप पर आएंगे तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और रेखा इस तरफ भी जा रही है सूर्य पर्वत की ओर, तो ये भी विदेश से धन आय की ओर इशारा कर रही है। उसका टाइमिंग भी मैं जो फेट लाइन का क्लोजअप है उस पर मैं बताऊंगा। कंटिन्यू बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी इनके पास।
अब गुरु पर्वत देखे तो मुझे यहाँ से उभार दिख रहा है, तो ऐसे लोगों को जीवन में देखा गया है पारिवारिक और सांसारिक मतभेद बने रहते हैं जीवन में। हाँ, कोई क्रॉस आ जाता है जीवन में, जब यहाँ पर कोई क्रॉस आ जाता है तो व्यक्ति को हो सकता है सांसारिक मतभेद ना हो, पर पारिवारिक मतभेद तो रहते ही है। इसका उपाय मैं इनको दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है। और यहाँ पर देखें तो ये स्क्वायर भी बना हुआ है, तो व्यक्ति बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और छत्तीस साल पे अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। और ये जो रेखाएं चल रही है ये मल्टीपल इनकम की ओर इशारा कर रही है। और व्यक्ति सेवाभावी भी होता है, केवल पैसा नहीं कमाता, साथ में सेवा भाव भी लगा रहता है। और ये यहाँ पर बहुत सारी रेखा है, तो जैसे जैसे ये बुढ़े होते जाएंगे वैसे वैसे ग्रोथ इनका बहुत ट्रिमेंडस होता जाएगा। और इतना बड़ा स्क्वायर व्यक्ति को बड़े घर में रहने का सौभाग्य भी प्राप्त होता है और बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता है। अब इनके अंदरूनी मंगल को देखें तो काफ़ी ट्रिमेंडस अच्छा है, यानी शरीर की एनर्जी अच्छी होगी। पर यहाँ पर बहुत सारी रेखा है, ये जब इतनी रेखाएं होती है तो ये व्यक्ति को टेंस भी रखती है, टेंस में भी रहता है व्यक्ति, चिंतित स्वभाव का होता है। ये एक माइनस पॉइंट है और इसका बहुत अच्छा इलाज है मेडिटेशन करना। कोई भी समय पर करिए मेडिटेशन, सुबह समय मिले तो सुबह, दोपहर को मिले तो दोपहर को, दिन में केवल ट्वेंटी मिनट्स आपको मेडिटेशन के लिए निकालने हैं। हाँ, शुरुआत में आपको सेट भी नहीं होगा, क्योंकि जब रेखा यहाँ पर ज़्यादा होती है तो व्यक्ति का ध्यान एक जगह पे एक चित्त पर नहीं लगता। और भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाना, तीन महीने में आपको ये चिंता रेखाओं से मुक्ति मिलते दिखेगी आपको। और कहीं पर यहाँ पर स्टार अगर होगा छोटा मोटा तो भी व्यक्ति को यहाँ छोटा सा स्टार दिख रहा है, एकड़ों में ज़मीनों का फायदा मिलता है, एकड़्स में ज़मीनें होती है व्यक्ति के पास। यहाँ पर देखें तो बाहरी मंगल इतना सॉलिड है कि जब किसी से मिलते होंगे तो फुल एनर्जी के साथ मिलते होंगे, फुल। और व्यक्ति संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करता है और बहुत ज़्यादा साहसी होता है, बहुत ज़्यादा। बहुत अच्छा भारी मंगल है। और आपने जो व्यवसाय लिया, आपके दोनों मंगल पावरफुल है, तो आपको जो बिल्डिंग लाइन है वो आपने परफेक्ट व्यवसाय पकड़ा है, क्योंकि मंगल जिसका अच्छा होता है वो ज़मीनों से जुड़े काम, चाहे वो पेट्रोल पंप हो, सीमेंट हो, रेती हो, इस तरह के जो काम है उसके अंदर बहुत बेनिफिट मिलती है।
अब आपका चंद्र पर्वत, चंद्र पर्वत पर देखें तो यहाँ से थोड़ा सा दबा हुआ है, पर चंद्र का भाग बहुत बड़ा है, तो ये दबा क्षेत्र व्यक्ति ज़्यादा बातूनी होता है। जहाँ दस वाक्य बोलने होते वहाँ छः वाक्य काम के नहीं होते, चार वाक्य काम के होते। इस तरह का भी नेचर पर बहुत ज़्यादा दबाव भी नहीं है, तो फिर भी बोलने की आदत ज़्यादा रहती है। और चंद्र पर्वत पर एक ट्रायंगल बन रहा है, ये व्यक्ति को विदेश यात्रा से धन लाभ की ओर इशारा करता है। या तो व्यक्ति कवि बनता है या व्यक्ति विदेश में जब भी यात्रा करके आता है तो धन कमा के आता है, उस तरफ संकेत जाता है। और ऐसा ही ट्रायंगल यहाँ पर और है, सॉरी, ऐसा ही ट्रायंगल यहाँ पर एक और बना हुआ है। तो ऐसे लोग या तो कवि होते और कवि नहीं होते तो विदेश से धन प्राप्ति के जब भी यात्रा करके आएंगे वहां से धन प्राप्त करेंगे। और चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति का विदेश से संबंध आएगा, आएगा और आएगा। दूसरी खासियत होती है इनकी निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नए नए काम करते, इनके ऑफिस के फर्नीचर, इनके घर के फर्नीचर देखने लायक होते हैं। और जो परचेस पावर होता है वो बहुत पावरफुल होता है। अगर आपका शुक्र पर्वत कमजोर है तो आप एक हज़ार की वस्तु खरीदने गए तो चार सौ में कहाँ मिलती है वो देखोगे, पर चंद्र पर्वत वाला व्यक्ति हज़ार की वस्तु तेरह सौ वाली वस्तु कैसे हज़ार में मिले वो लेने की फिराक में होता है। यानी अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करते, ये इनकी सबसे बड़ी खासियत होती है। और यहाँ पर देखें तो एक पूरी रेखा इस तरफ जा रही है और इतनी बड़ी बुध रेखा व्यक्ति को बहुत बड़ा साम्राज्य क्रिएट कराने में हेल्प करती है। प्लस इसके द्वारा बनने वाला ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है तो व्यक्ति बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति का मालिक बनता है, अच्छी खासी संपत्ति का। शुक्र पर्वत भी पावरफुल है और बहुत सारी रेखाएं मोटी मोटी है। ये लोग महंगी महंगी गाड़ियों में घूमते हैं और खूब पैसा कमाते हैं और खूब खर्च भी करते हैं। और इतना शुक्र पर्वत व्यक्ति को थोड़ा सा कामुक भी बनाता है। गर्मी इनको जरा भी पसंद नहीं आती, जरा भी। बहुत लोगों को पसीना भी खूब आता है, पर ये सबके साथ लागू नहीं होता। और इनका जो प्रेजेंटेशन होता है, ये लोग खुद बहुत अच्छी तरह से रहते हैं, पैसा भी खूब कमाते और पैसा खर्च भी खूब करते। और गुरु पर्वत भी बड़ा है पर थोड़ा सा इफेक्टेड है, वो माइनस पॉइंट छोड़े तो बाकी दोनों पर्वत इनको मिलकर अच्छा खासा धन लाभ देंगे। तो इनके धन लाभ के लिए इनकी एक फिश साइन ही पावरफुल है, वो ही बहुत मायने रखती है।
अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो काफ़ी अच्छी हृदय रेखा है। कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ये सीधी चल रही है और यहाँ पर फ्लट लाइनें भी बनी है, तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब गुरु पर्वत से शुरू होती है और थोड़ी सी कव लेती है तो व्यक्ति भावुक भी होता है, भावनाओं में भी निर्णय लेता है। पर इतनी बड़ी अगर आपकी हार्ट लाइन है तो परिवार में कभी-कभी प्रश्न खड़े होते हैं, क्योंकि इनकी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होने के कारण परिवार के लोग पेड नहीं होते, तो इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। पर्सनल लेवल पर भी मायूसी मिलती है। और ये सिस्टम में चलने वाले लोग होते हैं, इतने बजे उठना, इतने बजे खाना, इतने बजे लंच, इतने बजे डिनर, और उस, उस सिस्टम में थोड़ा सा भी बदलाव हुआ तो इनको गुस्सा आता है। पर यही लाइन कमर्शियल लेवल पर काफ़ी सक्सेस दिलाती है, क्योंकि ये लोग खुद सिस्टम में काम करने वाले लोग होते हैं, इनके हाथ के नीचे के वालों से बहुत अच्छा काम ले पाते और अच्छा काम ले पाते तो ज़्यादा सक्सेसफुल भी रहते। बाकी हार्ट लाइन काफ़ी उत्तम है, बहुत अच्छा जीवन, उत्तम जीवन जीने वाले व्यक्ति होंगे ये। अब इनकी हृदय रेखा देखें तो तीस माइंड लाइन देखें तो गुरु पर्वत से शुरू होकर ये इस तरह से बैंड हो रही है नीचे की तरफ, और गुरु पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और नीचे झुकती है तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे इन्होंने प्रश्न भी पूछा धर्म के बारे में, और मैं कई वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ, अगर चंद्र की ओर जितनी ज़्यादा झुकेगी व्यक्ति धार्मिक ज़्यादा बनते जाता है जैसे जैसे उम्र, अभी ये 47 के तो हो चुके, तो अब ये इनकी धार्मिक बनने की उसके पहले से शुरुआत हो चुकी है। एक चीज़ ये, प्लस जब बहुत ज़्यादा झुकती है तो ऐसे लोगों को एक फीलिंग भी आती है कि कोई ईश्वरीय शक्ति इनके साथ चलती है। बहुत लोगों तो लोगों को तो ईश्वर के दर्शन तक हो जाते हैं और साथ में काम करती है। ये आड़ी रेखा है, ये जब होती है तो ये व्यक्ति को और ज़्यादा धार्मिक बनाती है। और तीसरा काम करती है ये उंगली, ये जब बैंड होती है तो ऐसे लोग ज़्यादा धार्मिक होते हैं। तो ये लाइन व्यक्ति को ईश्वरीय दर्शन भी करा देती है। पर ये सारी चीज़ें होती है इमेजिनेशन पावर, यानी इनका इमेजिनेशन पावर काफ़ी एक्सट्रीम लेवल का हो जाता है। इसके कारण इनको इस तरह का एहसास होता है। और घर में बाहर वालों के लिए सबसे उत्तम, पर घर में किसी एक व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा बोल बोल करने वाले व्यक्ति होते, बहुत ज़्यादा बोल बोल करते। वो व्यक्ति आधा ग्लास भरकर लाया तो कहेंगे आधा क्यों लाया, और वो व्यक्ति जब पूरा ग्लास भर के लाता है तो पूरा क्यों लाया, आधा क्यों नहीं लाया, यानी इतना उसके साथ बोल बोल होता है। पर बाहर वालों के लिए उत्तम, एक व्यक्ति के लिए ये माइनस पॉइंट होता है।
अब इनकी जीवन रेखा और फेट लाइन के लिए हम क्लोजअप का सहारा लेते और ये 30 साल तक परिवार के साथ जुड़कर चलने वाली रेखा है। तो 30 साल तक इनके जीवन का डेवलपमेंट भी नहीं हुआ होगा और उसके बाद ये बाहर निकले होंगे और इनके जीवन का डेवलपमेंट चालू हुआ होगा। और यहाँ पर ये जब रेखा बनती है इस तरह की, तो व्यक्ति के जीवन में यात्राओं का सुख बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत यात्राएं करनी पड़ती है व्यक्ति को। और यहाँ पर एक ट्रायंगल भी बन रहा है शुक्र पर्वत पर। ऐसे लोगों को पारिवारिक सुख काफ़ी उत्तम मिलता है जब यहाँ पर ट्रायंगल बनता है, तो ये भी एक एडवांटेज रहता है। अब इनके क्लोजअप का सहारा लेते हैं हम। ये इनका क्लोजअप। पहले राहु रेखाओं को गिनते हम। एक 39 उम्र के आसपास इनको राहु रेखाओं ने कट किया, एक 44 के आसपास हल्की सी राहु रेखा ने कट किया और एक 47 के आसपास राहु रेखा ने कट किया है, जो वर्तमान समय में ये पेन उठा रहे इस रेखा के कारण। और उसके बाद एक ट्रायंगल बन रहा है। इस पीरियड में ये बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टियां परचेस करेंगे। ये जो 5-6 साल का पीरियड होगा ये बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टियां करे खरीदेंगे और उसके बाद 52 के आसपास एक राहु रेखा और आ रही है और उसके द्वारा भी एक अच्छा सा ट्रायंगल बन रहा है। इस पीरियड में भी ये ट्रिमेंडस प्रॉपर्टियां खरीदेंगे और उसके बाद कोई स्ट्रांग राहु रेखा नहीं है कि जिसका जिक्र किया जाए। तो ये इस तरह से इनका जीवन रेखा चल रही है। एक और रुकावट इनके जीवन में आएगी 5-6 साल के बाद, बावन के आसपास इनके जीवन में आएगी और उसके नीचे बावन के बाद एक चौपन में भी थोड़ी सी राहु रेखा और है, पर ये ग्रोथ अच्छा खासा इनको मिलेगा और ये भी अच्छा खासा ग्रोथ इनको दिलाएगी। और ये लाइन पूरी इस तरह से घूम रही है, तो पारिवारिक सोच वाला इंसान भी बनाती है और ट्रैवलिंग ऐसे लोगों को भरपूर होती है। अब इनकी फेट लाइन को देखें तो यहाँ तक ये मोटी चली और यहाँ से 36 के आसपास से ये एक अलग लाइन निकली। अब 36 के आसपास ये जो एक 37 के आसपास कट लगा, एक उम्र लगभग इनको Thirty nine forty thirty nine के आसपास और कट लगा। इस पीरियड में भी कोई आर्थिक नुकसान इनको गया होगा। फिर 44 के आसपास एक कट दिख रहा है, इस पीरियड में भी इनको कोई ना कोई आर्थिक नुकसान गया होगा। और ये अभी वर्तमान पीरियड में देखिए, यहाँ पर भी छोटी एक दो लाइनों ने कट किया है और एक ये बावन के आसपास इनको कट आ रहा है, ये पीरियड भी इनको नुकसान देगा और ये कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट इनके जीवन में होगा। अब इनकी फेट लाइन पतली होते जा रही है, तो दिनों दिन इनकी एनर्जी ज़्यादा लगेगी, सुबह से लेकर शाम तक ये व्यस्त रहेंगे, यानी एनर्जी ज़्यादा लगेगी पर पैसा खूब आएगा। ये पीरियड से अभी वर्तमान समय से लेके लगभग बासठ साल तक इनके जीवन में भरपूर पैसा आएगा, क्योंकि एक अच्छी सी फेट लाइन इनके हाथ में डेवलप हो रही है। और जो इन्होंने फॉरेन बिजनेस की बात की, तो ये एक शाखा यहाँ से निकल रही है, ये लगभग 48 49 के आसपास इनके शुरुआत होनी चाहिए कोई ना कोई फॉरेन बिजनेस की, क्योंकि ये इस तरह से दिख रही है। और एक शाखा ये भी निकल रही है, पर वो जो बिजनेस होगा वो एक्चुअल में बहुत अच्छा रनिंग होगा छप्पन के बाद। छप्पन के बाद वो ग्रोथ ज़्यादा देगा। और ये जो स्क्वायर बनते हैं ये कहीं ना कहीं छोटी मोटी पुश्तैनी ज़मीन जायदाद की ओर भी इशारा जाता है। और यहाँ पर देखें तो इनकी ये फेट लाइन गोपुच्छ की तरह बन रही है, ये भी अच्छा खासा प्रोग्रेस व्यक्ति को देती है। तो फिश साइन प्लस गोपुच्छ रेखा दोनों का लाभ इनको जीवन में है, तो अच्छा खासा विकास अपने जीवन में करेंगे। और ये रेखा का एक रूप सूर्य पर्वत की और भी देख रहा है, तो विदेश से भी धन प्राप्ति के योग इनके जीवन में ऑलरेडी बने हुए। ये चाहे उस समय से ये जीवन में शुरुआत कर सकते हैं, पर ये जो पीरियड चल रहा है अभी राहु रेखा का पीरियड चल रहा है, तो सारी चीज़ें अटकती दिखती है, जीवन में एक नेगेटिव भाव आता है। पर ये जैसे ही राहु रेखा का पीरियड पूरा होगा, इनका जीवन स्मूथ होना चालू हो जाएगा और काफ़ी अच्छे साइन लेकर ये जीवन में आए हुए ट्रिमेंडस ग्रोथ करेंगे। पर टाटा बिरला जैसा ग्रोथ नहीं है। हाँ, आप अच्छे स्तर पर पहुंचोगे ये गारंटी, और आंकड़ा काफ़ी बड़ा होगा आपके जीवन में। आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।